Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो गाइस ये BA second year third semester का हिंदी का पार्ट टू वीडियो है, तो प्लीज़ एग्ज़ाम देने से पहले आप इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें। आपका एग्ज़ाम आज हिंदी का है तो एग्ज़ाम देने से पहले इस वीडियो को ज़रूर देखें। पार्ट वन वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन आप में आपको मिल जाएगा। तो क्या है नेक्स्ट, पहले क्वेश्चन क्या दिया है, एकांकी सम्राट किसे कहा जाता है। ठीक है, जो एकांकी सम्राट कहा जाता है, मतलब इन चारों में से एकांकी को एकांकी का सम्राट किसे कहा जाता है? राम कुमार वर्मा को एकांकी का सम्राट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रानी केतकी की कहानी के रचनाकार कौन है? रानी केतकी की कहानी के रचनाकार कौन है? मुंशी सदासुखलाल हैं। कौन है? मुंशी सदासुखलाल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखा गया ग्रंथ है। ठीक है, रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखा गया इनमें से कौन सा ग्रंथ है? इसका राइट आंसर क्या है? हिंदी साहित्य का इतिहास। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक कौन थे? ठीक है, नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक कौन थे? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर स श्याम सुंदर दास थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सरस्वती के प्रथम संपादक हैं। ठीक है, सरस्वती के प्रथम संपादक कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर अ महावीर प्रसाद द्विवेदी। कौन है? सरस्वती के प्रथम संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, आचार्य महा क्या दिया है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित कौन सी पत्रिका थी? ठीक है, मतलब इनमें से इन चारों में से आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित कौन सी पत्रिका थी? तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ब सरस्वती पत्रिका आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, निम्नलिखित रचनाओं में कौन सी रचना नाटक है? ठीक है, इन चारों में से कौन सी एक रचना है जो नाटक है? कौन है? ऑप्शन नंबर द राजमुकुट क्या है? एक नाटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस, कि निम्नलिखित रचनाओं में कौन छायावादी युग का गद्य लेखक है? ठीक है, इन चारों मतलब में से कौन एक छायावादी युग का एक गद्य लेखक है? कौन है? नंद दुलारे वाजपेयी। कौन है? नंद दुलारे वाजपेयी। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहू की विदा के रचनाकार कौन है? ठीक है, बहू की विदा के रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर क्या होगा? विनोद रस्तोगी है। कौन है? विनोद रस्तोगी, मतलब ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, अंधेर नगरी के रचनाकार कौन है? अंधेर नगरी जो है उसके रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अंधेर नगरी को लिखा था, मतलब अंधेर नगरी के रचनाकार भारतेंदु हरिश्चंद्र है। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्न में से ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन है? ठीक है, निम्न में से निम्न में से ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन है? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर स प्रताप नारायण मिश्र है। कौन है? प्रताप नारायण मिश्र। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा संपादित पत्रिका है, ठीक है, डॉक्टर संपूर्णानंद संपादित पत्रिका इनमें से कौन सा है? मर्यादा, ठीक है, डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा संपादित पत्रिका क्या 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 नाम है? मर्यादा। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा संपादित पत्रिका है, ठीक है, इनमें से चंद्रधर शर्मा द्वारा चंद्रधर शर्मा द्वारा चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा संपादित इन चारों में से पत्रिका कौन सी है? इसका राइट आंसर क्या है? हिंदी प्रदीप। ये क्या है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा संपादित पत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि गोदान किस विधा की रचना है? जो गोदान है वो किस विधा की रचना है? तो आप इसका राइट आंसर क्या लगाएंगे? उपन्यास, ठीक है, जो गोदान है वो उपन्यास विधा की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी रचना एक नाटक है? ठीक है, निम्नलिखित में से क्या दिया है? निम्नलिखित में से कौन सी, इन चारों में से कौन सी एक रचना क्या है? नाटक है, नाटक विधा की है, ठीक है, कौन सी? ऑप्शन नंबर द स्कंदगुप्त। क्या है? स्कंदगुप्त क्या है? एक नाटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? पर्दा कहानी के लेखक कौन है? जो एक पर्दा कहानी है, मतलब हिंदी में एक पर्दा कहानी का मतलब चैप्टर है पूरा, तो उसके लेखक कौन है? इसका राइट आंसर क्या होगा? यशपाल जी हैं। कौन है? यशपाल जी पर्दा कहानी के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? तो एग्जाम देने से पहले इस वीडियो को जरूर से देखें, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जयशंकर प्रसाद किसके लेखक हैं? जयशंकर प्रसाद ध्रुव स्वामिनी के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गबन के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा इसका? ऑप्शन नंबर स प्रेमचंद, ठीक है, जो गबन के लेखक हैं वो है प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित लल्लू लाल की कौन सी रचना है? ठीक है, पंडित लल्लू लाल की कौन सी रचना है इनमें से? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर प्रेम सागर, ठीक है, पंडित लल्लू लाल की रचना कौन सी है? प्रेम सागर। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना किस युग में हुई? नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना किस युग में हुई? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर द्विवेदी युग में नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? प्रेम सागर के रचनाकार है, ठीक है, इनमें से प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर क्या होगा? लल्लू लाल प्रेम सागर के रचनाकार है। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। मेरी जीवन यात्रा किस लेखक किस लेखक की आत्मकथा है? ठीक है, जो मेरी जीवन यात्रा है वो किस लेखक की आत्मकथा है? राहुल सांकृत्यायन की है, ठीक है, मेरी जीवन की यात्रा यह राहुल सांकृत्यायन की आत्मकथा है। चिंतामणि किस विधा की रचना है? जो चिंतामणि है वह किस विधा की रचना है? ऑप्शन नंबर स निबंध विधा की रचना है, ठीक है, चिंतामणि निबंध विधा की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं? आधुनिक हिंदी नाटक के लेखक कौन है? इन चारों में से आधुनिक हिंदी के नाटक कौन है? हिंदी के लेखक कौन? ठीक है, इन चारों में से जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से आधुनिक हिंदी नाटक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? महादेवी वर्मा है। कौन है? महादेवी वर्मा आधुनिक।
डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा संपादित पत्रिका का क्या नाम है? ठीक है, डॉक्टर संपूदा संपूर्णानंद द्वारा क्या दिया है, मतलब संपादित, मतलब उसे मतलब लाया गया था। ठीक है, संपादित पत्रिका का क्या नाम है? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर द मर्यादा। ठीक है, डॉक्टर संपूर्णानंद संपूर्णानंदन द्वारा संपादित पत्रिका का नाम मर्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिंतामणि के रचनाकार कौन है? चिंतामणि के रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? श्याम सुंदर दास चिंतामणि के रचनाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दीपदान नामक रचना है किसकी है? दीपदान नामक रचना है, दीपदान नामक रचना क्या है? इसका राइट आंसर क्या है? एकांकी दीपदान नामक की रचना है। ठीक है, एकांकी दीपदान नामक रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? स्वामी दयानंद सरस्वती की रचना कौन है? इनमें से स्वामी दयानंद सरस्वती की रचना कौन है? सत्य प्रकाश, ये स्वामी दयानंद की रचना है। हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास क्या है? हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास क्या है? ऑप्शन नंबर परीक्षा गुरु हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हिंदी गद्य खड़ी बोली के जन्मदाता कौन है? ठीक है, या तो कह सकते हैं खड़ी बोली के जन्मदाता कौन है? इसका राइट आंसर क्या होगा? भारतेंदु हरिश्चंद्र खड़ी बोली के जन्मदाता हैं। हिंदी गद्य के मतलब या हिंदी गद्य के जन्मदाता कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? आलोचना क्या दिया है? आलोचना के क्षेत्र में सर्वाधिक उल्लेखनीय है। ठीक है, इन इन चारों में से आलोचना के क्षेत्र में सर्वाधिक उल्लेखनीय मतलब सबसे ज़्यादा उनका बात किया जाता है या उल्लेख किया जाता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर रामचंद्र शुक्ल। ठीक है, आलोचना के क्षेत्र में सर्वाधिक उल्लेखनीय है। कर्मभूमि किसकी रचना है? ठीक है, कर्मभूमि किसकी रचना है? प्रेमचंद की। कर्मभूमि किसकी रचना है? मुंशी प्रेमचंद की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्या भूलूं क्या याद रखूं किसकी आत्मकथा है? ठीक है, क्या भूलूं क्या याद रखूं यह किसकी आत्मकथा है? हरिवंश राय बच्चन की रचना है। कौन है? क्या भूलूं क्या याद रखूं यह हरिवंश राय बच्चन की क्या है? आत्मकथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पंडित लल्लू लाल अध्यापक नियुक्त थे। ठीक है, पंडित लल्लू लाल अध्यापक मतलब किस कॉलेज के नियुक्त हुए थे? इसका राइट आंसर क्या है? Option number Fort William college में पंडित लल्लू लाल अध्यापक नियुक्त थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? विष क्या दिया है? हाँ, विशस्य विष क्या दिया है? विशस्य विषमोसम क्या दिया है? विशस्य विषमोसदम निम्नलिखित में से है। ठीक है, इनमें से क्या है यह? यह जो दिया गया है यह क्या है नीचे चार ऑप्शनों में से? इसका राइट आंसर क्या होगा? नाटक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नासिकेतोपाख्यान क्या दिया है? नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है? नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? सदल मिश्र नासिकेतोपाख्यान के लेखक हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? रूपक रहस्य के लेखक कौन है? रूपक रहस्य के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर स श्याम सुंदर दास रूपक रहस्य के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सन उन्नीस सौ सत्तावन में पद्म भूषण से अलंकृत या पद्म भूषण से सम्मानित कौन से कवि हुए थे? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ब क्या है? विद्या निवास मिश्र। ये सन उन्नीस सौ सत्तावन में पद्म भूषण से सम्मानित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? डॉक्टर संपूर्णानंद को मंगल प्रसाद मंगला प्रसाद पुरस्कार प्राप्त हुआ। ठीक है, डॉक्टर संपूर्णानंद को मंगला प्रसाद पुरस्कार प्राप्त हुआ। इसका राइट आंसर क्या है? समाजवाद पर। ठीक है, समाजवाद पर डॉक्टर संपूर्णानंद को मंगल प्रसाद पुरस्कार प्राप्त हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? कन्यादान निबंध के लेखक कौन है? कन्यादान निबंध के लेखक कौन है? सरदार पूर्ण सिंह है। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। हाँ, विद्या की दृष्टि से बो, वोल्गा से गंगा है। ठीक है, विधा की दृष्टि से वोल्गा से गंगा है, विधा की दृष्टि से वोल्गा गंगा है। ऑप्शन नंबर ब यह कहा है कहानी संग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अज्ञेय का सन्नाटा शीर्षक लेख उनके किस निबंध संग्रह में संकलित है? ठीक है, अज्ञेय का सन्नाटा शीर्षक लेख उनके किस निबंध संग्रह में संकलित है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर स क्या है? सब रंग और कुछ राग। क्या है? सब रंग और कुछ राग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हिंदी साहित्य में व्यंग के आधार पर स्तंभ है। ठीक है, हिंदी साहित्य में व्यंग के आधार पर स्तंभ है। इसका राइट आंसर क्या होगा? हरिशंकर परसाई ने कहा था। ठीक है, हिंदी साहित्य में व्यंग के आधार पर स्तंभ है, किसने कहा था? हरिशंकर परसाई ने। साहित्य का श्रेय और प्रिय निबंध संग्रह है। ठीक है, साहित्य का सबसे श्रेय और प्रिय निबंध संग्रह है, क्या है? इसका राइट आंसर क्या है? जैनेन्द्र। मतलब किसने कहा था? साहित्य का श्रेय और प्रिय निबंध संग्रह है जैनेन्द्र कुमार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? बाणभट्ट की आत्मकथा क्या दिया है? बाणभट्ट की आत्मकथा की विधा है। ठीक है, बाणभट्ट की आत्मकथा की विधा क्या है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर स उपन्यास बाणभट्ट की आत्मकथा है। जो बाणभट्ट की आत्मकथा है वह उपन्यास विधा की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मोहन राकेश का निबंध संग्रह इनमें से क्या है? मोहन राकेश का निबंध संग्रह इनमें से क्या है? वकलम खुद है। कौन है? वकलम खुद। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना में योगदान है। ठीक है, नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना में योगदान है। क्या है? नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना में योगदान है। इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर द क्या है? Shiv Kumar Singh. Option number the इसका राइट आंसर है। आनंद की खोज और पागल पथिक का संबंध किस विधा से है? आनंद की खोज और पागल पथिक का संबंध किस विधा से है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ब क्या है? निबंध।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी की पहली कहानी मानी जाती है, ठीक है, हिंदी की पहली कहानी इनमें से कौन सी है? ऑप्शन उसने कहा था, ठीक है, हिंदी की यह क्या है, पहली कहानी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पानी में चंदा और चांद पर आदमी किस विधा की रचना है? ठीक है, पानी में चंदा और चांद पर आदमी किस विधा की रचना है? इसका राइट आंसर क्या है? निबंध विधा की रचना है, पानी में चंदा और चांद पर आदमी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आधुनिक काल के प्रमुख नाटककार माने जाते हैं, ठीक है, इनमें चारों में से आधुनिक काल के प्रमुख नाटककार कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? मोहन राकेश ये आधुनिक काल के प्रमुख नाटककार माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है। इन चारों में से भारतेंदु हरिश्चंद्र की कौन सी रचना है? इसका राइट आंसर क्या है? नूतन ब्रह्मचारी, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है। सदल मिश्र की इनमें से कौन सी रचना है? सदल मिश्र की इनमें से कौन सी रचना है? नासिकेतो, क्या दिया, नासिकेतोपाख्यान, ये सदल मिश्र की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नीड़ का निर्माण फिर विधा है, ठीक है, नीड़ का निर्माण फिर विधा मतलब किसकी विधा है, किस मतलब किस विधा की रचना है, नीड़ का निर्माण किस विधा की रचना है? इसका राइट आंसर क्या है? आत्मकथा विधा की रचना है। डायरी विधा के लेखक कौन है? डायरी विधा के लेखक कौन है? कह दिया शमशेर बहादुर सिंह डायरी विधा के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, हाँ दिया गया है हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी, क्या दिया है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की प्रसिद्ध कहानी इनमें से कौन सी है? क्या है, उसने कहा था, ये हिंदी की प्रथम कहानी मानी जाती है और इसके लेखक कौन है? चंद्रधर शर्मा की सबसे प्रसिद्ध कहानी उसने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विवेदी युग के लेखक कौन है? इन चारों में से द्विवेदी युग के लेखक कौन है? सरदार पूर्ण सिंह द्विवेदी युग के लेखक हैं। अशोक के फूल निबंध के लेखक कौन है? अशोक के फूल निबंध के लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये अशोक के फूल के निबंध के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि पाठ्य पुस्तक में संकलित बलिया के मेले के अवसर पर दिया गया भाषण किस शीर्षक से संग क्या दिया है, संग्रहित है? किससे है, किस शीर्षक से संग्रहित है? इसका राइट आंसर क्या है? और हाँ, इसका राइट आंसर क्या है गाइस? ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर अ, भा क्या दिया, भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है, ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा, इन चारों में से प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं, ठीक है, दिया है इन चारों में से प्रसिद्ध उपन्यासकार कौन है? इन चारों में से प्रसिद्ध उपन्यासकार कौन है? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर अ मोहन राकेश एक प्रसिद्ध उपन्यासकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, मर्यादा और टूटे के संपादक कौन है? मर्यादा और टूटे के संपादक कौन है? इसका राइट आंसर डॉक्टर संपूर्णानंद मर्यादा और टूटे के संपादक हैं।
सब रंग और कुछ राग निबंध संग्रह के लेखक कौन है? सब रंग और कुछ राग निबंध संग्रह के लेखक कौन है? अज्ञेय हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा ललित निबंधकार माना जाता है? इन चारों में से कौन सा एक ललित निबंधकार माना जाता है? इसका राइट आंसर है कुबेरनाथ राय को एक ललित का ललित निबंधकार माना जाता है। तो आज के लिए इतना काफ़ी। आपके अब रिटर्न एग्जाम की वीडियो बनाई जाएंगी, तो आज एग्जाम देने से पहले हिंदी का मिड टर्म हिंदी का एग्जाम देने से पहले इस मतलब part one part two video Hindi का जरूर से जरूर देखें। ठीक है गाइस, और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। साथ ही में हमारे चैनल पर लगभग सभी तरह के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कराई जाती है और midterm exam से रिलेटेड सभी वीडियो मतलब लगभग उपलब्ध हैं, तो उस वीडियो को ज़रूर से जरूर जाके देखें, उनका प्लेलिस्ट भी बन गया है। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।